नमस्कार, आइए WINTER SPECIAL में आज बनाते हैं GAJAR HALWA। GAJAR HALWA खाने में बहुत स्वादिष्ट होता है और घर में सभी पसंद करते हैं। गाजर के हलवे को बनाना भी बहुत ही आसान है। तो चलिए देखते हैं GAJAR HALWA कैसे बनाते हैं। इसके लिए दो किलो गाजर साफ धोकर छीलकर कद्दूकस कर लीजिए। देखिए इस तरह से। देखिए हमने सभी गाजर को कद्दूकस कर लिया है। ड्राई नट्स में जो भी घर में अवेलेबल हैं और आपको पसंद है वही ले लीजिए। दो टेबलस्पून कसा हुआ गोला और सात आठ हरी इलायची क्रश करके ले लीजिए। आधा किलो mawa ले लीजिए। इस मावे को हमने malai से घर पर ही बनाया है। इसकी रेसिपी का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। एक कटोरी दूध की malai ले लीजिए। एक बड़ी कटोरी चीनी ले लीजिए। ये वज़न में लगभग 400 ग्राम है। कढ़ाई में एक छोटी चम्मच घी डालकर चारों तरफ फैला लीजिए। ऐसा करने से गाजर तले में लगती नहीं है। अब कसी हुई गाजर को डाल दीजिए। 10 से 15 मिनट धीमी फ्लेम पर ढककर पकने दीजिए ताकि गाजर सॉफ्ट हो जाए। बीच-बीच में चेक करते रहें। 15 मिनट बाद ढक्कन हटाएँ। देखिए गाजर हमारी सॉफ्ट हो गई हैं। अब गैस की फ्लेम तेज़ कर दीजिए और गाजर का पानी सूखने तक उसको लगातार चलाते हुए भून लीजिए। देखिए गाजर का पानी लगभग सूख चुका है। अब इसमें चीनी डालकर अच्छी तरह से मिला लीजिए और लगातार चलाते हुए भूनते रहिए। लगातार चलाते हुए भूनते रहिए जब तक चीनी का पानी सूख ना जाए। देखिए चीनी से जो पानी रिलीज हुआ था वो लगभग ख़त्म हो गया है। अब एक कटोरी malai डाल करके अच्छी तरह से भून लीजिए। halwa बनाने में हम घी का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं क्योंकि malai डाल दी है और जो mawa है वो भी malai से ही तैयार किया है। देखिए हलवे में malai अच्छे से मिल गई है। अब इसमें mawa डाल दीजिए और अच्छी तरह से मिला लीजिए। देखिए हलवे में mawa अच्छी तरह से मिल गया है। अब इसमें इलायची पाउडर, नारियल और सभी ड्राई नट्स डालकर अच्छी तरह से मिला लीजिए। लीजिए WINTER SPECIAL स्वादिष्ट GAJAR HALWA बनकर तैयार है।
तैयार हलवे को डोंगे में निकाल लीजिए और कटे हुए ड्राई नट से गार्निश कीजिए। लीजिए, स्वादिष्ट गाजर का हलवा बनकर तैयार है। गर्मा गर्म खाने का आनंद उठाइए। यदि आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। धन्यवाद।